नमस्कार, आप देख रहे हैं JTN NEWS INDIA और 28 फरवरी को Guru Gobind Singh educational societies technical campus में एक Jharkhand science and innovative technology एग्जीबिशन का आयोजन किया जा रहा है। झारखंड यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी के सहयोग से होने वाले इस एग्जीबिशन पे और ज़्यादा ब्रीफ करने के लिए हमारे साथ जो कॉलेज के डायरेक्टर हैं डॉक्टर प्रियदर्शी जरुहार साहब मौजूद हैं। जरुहार साहब, सबसे पहले तो स्वागत आपका JTN NEWS INDIA पे, और क्या कुछ है इस एग्जीबिशन में ज़रा ब्रीफ कीजिए।
आपको धन्यवाद। आपके चैनल के माध्यम से मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये जो यूनिक प्रोग्राम हो रहा है साइंस एग्जीबिशन का हमारे कॉलेज में, इसमें झारखंड तकनीकी विश्वविद्यालय के कुलपति माननीय विजय पांडे साहब शिरकत करने वाले हैं। इसके अलावा प्रिंसिपल जज के रूप में बोकारो रेंज के जो वन प्रमंडल के जो रीजनल कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट हैं श्री डी वेंकटेश वेंकटेश वार्लू साहब आईएफएस अधिकारी हैं, साइंस के काफ़ी ज्ञाता हैं ये लोग इसमें शिरकत करेंगे, शामिल होंगे और छात्रों को और ख़ासकर समाज को यह संदेश इस एग्जीबिशन के द्वारा दिया जाने वाला है कि किस प्रकार वैज्ञानिक सोच या वैज्ञानिक टेम्परामेंट या फिर स्टार्टअप और जो दूसरे इश्यूज़ हैं जो तकनीकी और विज्ञान से संबंध रखते हैं उनका प्रसार प्रसार हो और उस तरह से सोसाइटी में एक वैज्ञानिक सोच का विकास हो।
सर, ये आप स्टार्टअप की बात कर रहे हैं तो जो प्रमोशन है सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से भी बहुत सारी स्कीम्स हैं, स्टार्टअप्स को बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव किया जा रहा है, उनको बैक किया जा रहा है, फाइनेंशियल सपोर्ट भी बहुत ज़्यादा है। तो इस एग्जीबिशन में स्टार्टअप को लेकर के आप लोग क्या नया थॉट देने जा रहे हैं?
देखिए, स्टार्टअप में हम लोग नए जो स्टार्टअप्स हैं जिन्होंने छात्रों ने या और कोई एंटरप्रेन्योर्स ने जो इसको बनाया है उसको भी हमने हम लोग इसमें इनवाइट किए हैं। और इंक्यूबेशन सेल हमारे यहाँ है, उससे किस प्रकार से एक इकोसिस्टम डेवलप किया जाता है स्टार्टअप को सक्सेसफुल बनाने के लिए, ये सारी चीज़ इस एग्जीबिशन में प्रदर्शित करने जा रहे हैं।
सर, ये इन्वायरमेंटल इश्यूज एंड कंसर्न्स को लेकर के भी बात होनी है इस एग्जीबिशन में, तो इन्वायरमेंटल इश्यूज क्या होगा इसमें?
देखिए, आने वाला विश्व अब जो भी प्रगति है विज्ञान का, मैं ये समझता हूँ कि वो इन्वायरमेंटल इश्यूज़ पर ही चला जाएगा, क्योंकि आप देख रहे होंगे अब इलेक्ट्रिकल व्हीकल और ऐसी इक्विपमेंट्स एंड इंडस्ट्री का निर्माण किया जा रहा है या उसको बढ़ावा दिया जा रहा है जहाँ की इमिशंस बहुत कम हो, इवन जीरो डिस्चार्ज की बात हो रही है, कलर जो है या कलरलेस डिस्चार्ज की बात हो रही है, तो वहाँ पे ये सब चीज़ें हम लोग उसको करने जा रहे हैं।
सर, ये घर को लेकर के बातें हो रही हैं, हाउस को लेकर बातें हो रही हैं, तो ये जो sustainable housing and other infrastructure जो एक टॉपिक है आपका इस एग्जीबिशन में, तो क्या कुछ होगा इस टॉपिक में?
हाउसिंग देखिए, अभी मैं पीछे नेशनल फिल्म फेस्टिवल में शिरकत करने के लिए हैदराबाद गया था, national institute of rural industrialisation में, और वहाँ पे हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट एंड हाउसिंग के लिए वहाँ के महानिदेशक महोदय के द्वारा कुछ पुस्तकें प्रदान की गई, कुछ जर्नल दिए गए, और जिनके आधार पर आंगनबाड़ी केंद्र है या पंचायत भवन है या बहुत सारे ऐसे बिल्डिंग्स हैं जो जिनका निर्माण हम इस प्रकार कर सकते हैं जिससे कि वो भविष्य में इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो और कम से कम उसमें ऊर्जा हो। यहाँ तक ये संभव हो कि जो ऊर्जा हमें प्राप्त हो रही है सोलर सोलर एनर्जी के रूप में, सौर ऊर्जा, उसको ही हम घर में इस तरह यूज कर रहे हैं कि उससे खाना बन जाए, सब कुछ हो जाए। हाँ, इस तरह की व्यवस्था, इस तरह का प्रोजेक्ट हम लोग प्रदर्शित करने जा रहे हैं।
सर आप बने रहिए हमारे साथ और कार्यक्रम में कुछ और भी बातें हैं जो मैं आपसे करूंगा, लेकिन इस बीच हमारे साथ doctor A P Barnwal, Smita ma'am और डॉक्टर राजीव भी जुड़े हुए हैं, जरा उनसे सुन लेते हैं, फिर लौटेंगे इसी कार्यक्रम में।
इस एग्जीबिशन में एग्रीकल्चर फार्मिंग मॉडल से रिलेटेड जो भी विद्यार्थी के द्वारा मॉडल बनाए जाएंगे यहाँ प्रदर्शित किए जाएंगे। चूँकि झारखंड की ज़मीन अलग-अलग तरह का है, कहीं सॉफ्ट मिट्टी है, कहीं बालू वाला मिट्टी है, कहीं कंकड़ है, कहीं हार्ड मिट्टी है, तो हर जगह एक जैसा खेती नहीं हो सकता है। इसलिए विद्यार्थियों को ये मौका मिलेगा कि अपने सराउंडिंग में उस सॉइल के अनुसार किस तरह का पौधा लगाया जाए, कैसा ऑर्गेनिक खाद का उपयोग हो, और इससे रिलेटेड मॉडल से झारखंड को बेनिफिट होगी, क्योंकि जनसंख्या बढ़ते जा रही है, पौष्टिक आहार की ज़रूरत है, और कैसे कम ज़मीन में या जो ज़मीन अवेलेबल है उस ज़मीन के अनुसार खेती किया जाए। तो हम समझते हैं कि हमारे संस्थान द्वारा जो मॉडल यहाँ दिखाए जाएंगे विद्यार्थी द्वारा, उससे फ़ायदा होगा राज्य को।
हमारे कॉलेज में पचहत्तरवें आज़ादी के अमृत महोत्सव के कंसेप्ट के तहत J S N I T E science exhibition का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें कि हमारे पास एक का टॉपिक है एग्जीबिशन के लिए, वो है आपका artificial intelligence and robotics. Basically हम लोग इस टॉपिक को इसलिए रख रहे हैं क्योंकि अभी का जो आपका समय है इसमें रोबोटिक्स और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही ज़्यादा योगदान दिख रहा है हमें हर क्षेत्र में। ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, बेसिकली इस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के तहत हम लोग को एक ऐसा सिस्टम को तैयार कर सकते हैं या फिर ऐसे सिस्टम के बारे में पढ़ सकते हैं जिसकी की क्षमता सोचने की या फिर डिसीज़न लेने की एक ह्यूमन के जैसे हो। बेसिकली जब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हम लोग देखते हैं या फिर कोई हम लोग सिस्टम को बनाते हैं तो जनरली अगर कोई डिसीज़न लिया जाता है किसी सिस्टम के तहत तो हम उससे ये जानकारी भी ले सकते हैं कि ऐसा डिसीज़न उस सिस्टम ने क्यों लिया।
तो ये जो ए आई है, ए आई का जो एप्लीकेशन हम लोग देख रहे हैं, हम लोग अपने रियल लाइफ में भी देख सकते हैं, जैसे कि हम लोग सेल्फ ड्राइविंग कार्स को भी एग्जाम्पल में देख सकते हैं, सीरी, आपका गूगल असिस्टेंट, इन सबको हम लोग क्या कर सकते हैं, इसका एक एग्जाम्पल के तौर पे हम लोग देख सकते हैं। बात बाकी ये जो रोबोटिक्स है, रोबोटिक्स का भी हमारे लाइफ में आज के डेट में बहुत ही इंपॉर्टेंस है, क्योंकि ये जो रोबोटिक्स है ये आपका, हम लोग ये बोल सकते हैं कि आपका एक एआई का एप्लीकेशन है जिसके थ्रू हम लोग रोबोट्स को बना सकते हैं जो कि इंसानों जैसा काम कर सकते हैं और ह्यूमंस का हेल्प कर सकते हैं, उनको असिस्ट कर सकते हैं, उनके काम को और आसान तरीके से वो परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे हम लोग एक एग्जाम्पल में देख सकते हैं जो आपका सोफिया है, तो जनरली ये जो हमारा एआई है इसको हम लोग एक अम्ब्रेला के जैसे सोच सकते हैं, जिसके अंदर हमारे पास मशीन लर्निंग जैसा भी हम लोग मशीन लर्निंग का भी एप्लीकेशन देखते हैं, जिसके तहत हम लोग ये देख सकते हैं, ये जो मशीन लर्निंग है उसमें हमारा डीप लर्निंग भी आता है, जिसमें हम लोग ये देख सकते हैं कि ये जो लर्निंग है इसका कहने का मतलब क्या है कि कैसे किसी चीज़ को सीखा जा सकता है, कैसे कोई सिस्टम खुद ब खुद सीख रहा है, खुद ब खुद किसी भी काम को कर रहा है।
साइंस एंड टेक्नोलॉजी एग्जीबिशन का जो दूसरा टॉपिक है indigenous technology and industry model developments basically ये इंस्पायर है मेक इन इंडिया थीम से। मेक इन इंडिया थीम जो हमारे प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी जी का जो ड्रीम प्रोजेक्ट है कि जो जितनी भी चीज़ें हैं, जो भी हम पहले फॉरेन टेक्नोलॉजी या इम्पोर्टेड टेक्नोलॉजी पे जो डिपेंड रहते थे तो उन सभी चीज़ों को हम अपने देश में ही बनाएँ, ताकि हमारे देश के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार मिले, प्लस हमारे देश के बच्चों का भविष्य ज़्यादा उज्जवल हो। तो इसमें क्या है कि इसमें बहुत सारे इनोवेटिव आइडियाज़ हैं, प्लस जो एग्जिस्टिंग इंडिजीनस टेक्नोलॉजी हैं तो उनका कुछ डेमोन्स्ट्रेशन अगर बच्चे करना चाहें तो वो बच्चे करेंगे। जैसे बहुत सारे सेक्टर्स हैं, जैसे डिफेंस सेक्टर है, जैसे रेलवे सेक्टर है, तो ये सब चीज़ें में क्या थी कि पहले बहुत सारे डेवलपमेंट्स फॉरेन से आते थे, लेकिन अब क्या है ना कि धीरे धीरे सारे चीज़ों का अपने कंट्री में ही डेवलपमेंट होता जा रहा है और धीरे धीरे ये हम चीज़ें, इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट भी कर रहे हैं।
तो सुना आपने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एंड रोबोटिक्स के मामले पर, जो indigenous technology and industrial model development के मामले पर और एग्रीकल्चरल फार्मिंग मॉडल्स के मामले पर क्या विचार थे विशेषज्ञों के। एक बार फिर से जरवार साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जरवार साहब, जरा एक बार फिर से उनको ब्रीफ कर दीजिए कि जो साइंटिफिक और इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट है तो उसको लेकर के इस एग्जीबिशन में क्या होने जा रहा है, इस टॉपिक, ये जो टॉपिक है क्या कवर करेगा इस पर?
देखिए, हमारा जो पश्चिमी यूरोप है और अमेरिका है, इन देशों में जिनको हम डेवलप्ड देश कहते हैं, जापान भी उसमें आता है, तो इन लोगों ने जो अपना विकास किया वो बहुत, अगर ध्यान से देखा जाए तो रिसोर्स उनके पास इतने नहीं थे, खास करके जापान के पास, तो भी उन्होंने काफ़ी उनका विकास किया और उनके जीडीपी में काफ़ी ज़्यादा उनका जीडीपी में विकास हुआ और उसमें बढ़ोतरी हुई। इसका मुख्य कारण जो रहा वो साइंटिफिक और मैनेजमेंट रहा। तो किस तरह से अपने इंडस्ट्री को, किस प्रकार से अपने उद्योग धंधे को मैनेज किया जाए वैज्ञानिक रूप से, जिससे कम से कम खर्च में ज़्यादा से ज़्यादा उत्पादन हो। जैसे हम लोग बोलते हैं ऑपरेशन रिसर्च का कोई के सिद्धांत को उपयोग करना, एसपीएसएस के सिद्धांतों को का उपयोग करना, या फिर हम कई बार कहते हैं कि डिफरेंट सॉफ्टवेयर का किस प्रकार उनका ऑप्टिमम यूज हो, जिससे कि वो अधिक से अधिक मुनाफा करें और वो खास करके पर्यावरण का भी साथ में ध्यान रखें और इस प्रकार देश और विश्व का कल्याण संभव।
कुल मिलाकर के विज्ञान कैसे मानव जीवन को आसान बनाए उस पर सारा फोकस है और एग्जीबिशन भी उसी पे केंद्रित है। हमारी शुभकामनाएं आपको कि 28 तारीख को जो एग्जीबिशन होने जा रहा है वो वो अच्छा सक्सेसफुल रहे। एक बार आपने फिर वक्त निकाला बात करने के लिए, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो सुना आपने कि 28 फरवरी को जो एग्जीबिशन होने जा रहा है गुरु गोविंद सिंह टेक्निकल कैंपस में, उसकी पूरी तैयारी है। विशेषज्ञों ने आपको बताया है टॉपिक वाइज कि क्या कुछ कवर होने जा रहा है इस एग्जीबिशन में। अगली बार एक और मुद्दा, और तब तक के लिए नमस्कार।